और भाई लोगों कैसे हो? मालूम है घर पे होगे, बोर हो रहे होगे, तो चलो कोई नहीं, मेरी वीडियो ही देख लो, शायद आपको कोई एक ना एक बाइक पसंद आ जाए। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसी बाइक्स के बारे में जो आप लोगों को 300 सीसी के अंदर देखने को मिलने वाली है। मतलब 300 सीसी की ये सारी की सारी बाइक्स हैं, बिल्कुल न्यू, कोई भी बी एस सिक्स का वेरिएंट नहीं बता रहा या फिर किसी का फेसलिफ्ट छोटा मोटा आ रहा हो, ऐसा कुछ भी नहीं बताने वाला, बिल्कुल ही ब्रांड न्यू बाइक्स आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। एक रिक्वेस्ट और है आप लोगों से गाइस, अगर आप लोगों ने INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किया है तो कर लो। आपका कोई भी क्वेश्चन है यार डी एम करो, मैं आपके लिए ही तो बैठा हूँ, आपको आंसर मिल जाएगा। काफ़ी बार क्या होता है कि आप कमेंट्स करते हो बट कमेंट्स को पढ़ता तो सभी हूँ, लेकिन उसमें ना काफ़ी बार रिप्लाई देने का हो नहीं पाता, क्योंकि आप पूछते क्या चीज़ हो उतने छोटे से कमेंट में समझ में नहीं आ पाती। इसलिए आप INSTAGRAM पर डीएम करोगे तो आपको आंसर पूरी तरीके से प्रॉपर आंसर के साथ मिल जाएगा। तो चलो बात करते हैं फर्स्ट लिस्ट की बाइक। ये है हीरो की तरफ से आने वाली। जी हाँ दोस्तों, हीरो 300 सीसी की बाइक लेकर आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, हीरो अपनी चार बाइक्स लेकर आने वाला है इंडियन मार्केट के अंदर, जो कि 300 सीसी की बाइक्स होने वाली हैं, जिसमें से पहली बाइक है आपकी हीरो की करिश्मा 300। बिल्कुल ही सही सुना, करिश्मा 300। जब आप, जब करिश्मा अपने टाइम में लॉन्च हुई थी, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर बाइक थी, काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त बाइक परफॉर्मेंस मिलता था इस बाइक से और काफ़ी अच्छा खासा नाम चलता था। मतलब उस टाइम में ये ज़बान पे, जैसे आज के टाइम पे हायाबुसा नाम जचा रहता है ना मुँह पे, वैसे ही वो भी पहले अपने टाइम में करिश्मा करिश्मा भाई साहब बहुत ही ज़्यादा पॉपुलैरिटी थी। बट कहीं ना कहीं कोई भी बाइक हो, ह्यूमन हो, चाहे कोई भी चीज़ हो, उसको वक्त के साथ साथ बदलना ज़रूरी होता है। फीचर्स कुछ बदलाव लाने ज़रूरी होते हैं, जो कि हीरो नहीं करता, क्योंकि वो ज़्यादातर फोकस करता है अपनी कम्यूटेड बाइक्स के पे, जो कि छोटी मोटी हो गई 100 सीसी की, 150 सीसी पे, तो इस चीज़ से थोड़ा उसको काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। बट हीरो ने ये चीज़ ऑफिशियली बोली है कि वो हीरो के नेम प्लेट, जो करिश्मा का नेम प्लेट है, उसको ख़त्म नहीं किया है। उन्होंने सिर्फ अपनी जेड एम आर, जो भी करिश्मा की जितनी भी सीरीज़ थी, उसको बंद कर दिया गया है। लेकिन ये बाइक आप लोगों को दोबारा से कम बैक देखने को मिलने वाली है इंडियन मार्केट के अंदर 300 सीसी के साथ। बात करते हैं इस बाइक के अंदर मैं सीसी, तो 286 सीसी का आपको single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine देखने को मिलेगा, जो कि 30 टू 35 बी एच पी का मैक्सिमम पावर जनरेट करने वाला है और 25 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको इस बाइक के अंदर मिलेगा। मेरी करिश्मा से भाई जो भी हीरो हैं उससे ये रिक्वेस्ट रहेगी कि देखो यूथ जो चाहिए वो देना, अदरवाइज 300 सीसी की बाइक लेकर आने का फिर फ़ायदा नहीं है। अगर लाओ तो कुछ ऐसा धमाकेदार लाओ जो बजाज को आप कॉम्पिटिट कर सको, के टी एम को कॉम्पिटिट कर सको, यामाहा को कॉम्पिटिट कर सको। ये नहीं कि बस कुछ भी ला दिया, जैसे आप लोगों ने अभी जो 200 सीसी की सीरीज़ लेकर आए थे, वैसा नहीं। थोड़ा अच्छा बाइक हो, अंडर पावर बाइक ना हो तो ज़्यादा बेटर रहेगी। बाइक के अंदर आपको 6 स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिलने वाला है और ये बाइक पूरी तरीके से न्यू लुक में आने वाली है, जो कि एक फुल्ली फेयरिंग बाइक होगी। ये बाइक आपकी एक्स एफ आर थ्री जो कि, अ, काफ़ी पहले दिखाई गई थी एक ऑटो एक्सपो में, उसके ऊपर उसकी ही प्लेटफॉर्म पे बेस्ड होने वाली है, जो कि हीरो की फ्लैगशिप बाइक भी होगी। 300 सीसी की प्रीमियम बाइक्स में से ये होगी। फीचर्स की बात की जाए तो फीचर्स आज के टाइम के आपको सारे मिलेंगे। Dual channel A B S, all digital instrument console, L E D lights, L E D back, back light, fully digital instrument cluster जैसे आपको फीचर्स इस बाइक के अंदर देखने को मिलेंगे। अब कंपेयर करें अगर कंपैरिजन की, मतलब इस बाइक का कंपटीशन किस किस से होने वाला है तो आपकी Apache three ten R R से के टी एम की आर सी थ्री नाइन्टी, जो कि मुझे नहीं लगता कि हीरो इस बाइक को कंपटीशन दे पाएगा अपनी इस बाइक से। बट बहुत बार ऐसा होता है कि कुछ बाइक ऐसी आती है जो इतिहास रख लिख देती है, तो क्या पता करिश्मा दोबारा से ये काम कर दे। प्राइस की बात की जाए तो जिस प्राइस पॉइंट पे 300 सीसी की बाइक मिल रही है तो शायद काफ़ी पॉपुलर हो सकती है। आप लोगों को एक लाख साठ हज़ार से एक लाख पचहत्तर हज़ार एक्स शोरूम के आसपास में ये बाइक देखने को मिलने वाली है। वहीं पर अगर बात की जाए प्राइस की तो आप लोगों को जो लॉन्च डेट है वो 2021 के स्टार्टिंग तक आपको ये बाइक देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट बाइक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट बाइक है होंडा की तरफ से। भाई होंडा को तो काम करना ही पड़ेगा। होंडा ने भी काफ़ी अच्छा काम किया था अपने टाइम में, लेकिन पता नहीं क्यों धीरे धीरे अपना काम बेकार करती जा रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा क्यों। अपने टाइम में जब इसने C B R two fifty R को लॉन्च किया था तो काफ़ी पॉपुलर हुई थी वो बाइक, आज भी है बट अब तो खैर ख़त्म ही हो गया उसका हिसाब किताब। बट हीरो होंडा की तरफ से आप लोगों को C B R C B R three hundred R देखने को मिलने वाली है, जो कि ऑफिशियली न्यूज़ है होंडा की तरफ से कि वो एक थ्री हंड्रेड सी सी की बाइक के ऊपर काम कर रहा है। इस बाइक के अंदर आपको 286 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine देखने को मिलता है, जो कि 30 बी एच पी का मैक्सिमम पावर जनरेट करेगा 8050 आर पी एम पे, 27.1 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करेगा 7250 आर पी एम पे। इस बाइक के अंदर सेम इंजन आपको मिलेगा होंडा सी बी थ्री हंड्रेड का, जो कि आप लोगों की अभी अवेलेबल है, जो कि एक रेट्रो लुक वाली बाइक है। बट मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अगर C B three hundred R आ रही है तो उसका पावर थोड़ा इंक्रीज़ किया जाए, क्योंकि थर्टी बी एच पी मुझे नहीं लगता थ्री हंड्रेड सी सी के अकॉर्डिंग काफ़ी है, क्योंकि और भी जैसे थ्री हंड्रेड सी सी की बाइक्स हैं जो इससे ज़्यादा पावर देती हैं। सिक्स स्पीड का गियर ट्रांसमिशन आपको मिलने वाला है, फुल्ली फेयर स्पोर्ट्स बाइक होगी ये, L E D tail light, L E D back light, fully digital instrument cluster, twelve point eight litre का फ्यूल टैंक आपको इस बाइक के अंदर मिलेगा। ब्रेक्स की बात की जाए तो टू नाइन्टी सिक्स एम एम का आपको सिंगल डिस्क फ्रंट में और टू ट्वेंटी एम एम का आपको सिंगल डिस्क रियर में देखने को मिलने वाला है, जो कि डुअल चैनल ए बी एस के सपोर्ट के साथ आपको मिलेगा। फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक, रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर, जो कि आपकी राइड को काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनाने वाला है। और ये बाइक थोड़ी अग्रेसिव होने वाली है, एग्रेसिव जो भी कहते हैं थोड़ा बहुत मतलब समझ जाना भाई की प्रॉब्लम को, ठीक है। टायर साइज़ की बात की जाए तो आपको फ्रंट में 110 बाय 17 17 इंचेस के आप लोगों को टायर देखने को मिलेंगे और 140 बाय 70 17 सेक्शन के आप लोगों को रियर में टायर देखने को मिलेंगे, जो कि रेडियल टायर आपको नहीं मिलेंगे इस बाइक में। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो 145 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा और वहीं सीट हाइट की बात की जाए तो 780 mm का आपको सीट हाइट इस बाइक के अंदर मिल जाएगा। 2.25 लाख एक्स शोरूम आप लोगों को ये बाइक पड़ने वाली है और हो सकता है 2020 के एंड तक या फिर 21 के स्टार्टिंग तक आपको ये बाइक देखने को मिले। बढ़ते हैं थर्ड बाइक की तरफ। इसके लिए काफ़ी ज़्यादा कमेंट आए थे, ऐसा क्या है इस बाइक में? एक्सपल्स 300। जी हाँ दोस्तों, एक्सपल्स 300 के बारे में काफ़ी ज़्यादा लोग कमेंट कर रहे थे। कुछ फोटोज़ लीक हुई हैं जैसे कि आप सामने देख सकते हो, शायद कुछ इसी डिज़ाइन की आपको ये बाइक देखने को मिलने वाली है। 300 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine, जो कि 25 टू 30 बी एच पी के आसपास का पावर जनरेट करेगा और 27 न्यूटन मीटर का टॉर्क। टॉर्क हो सकता है कि आपको ज़्यादा मिले क्योंकि ये एक एडवेंचर ऑफ रोडर बाइक होने वाली है, इसलिए सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स। लुक्स की बात की जाए तो जो आपकी करंट अभी हीरो की एक्सपल्स 200 है, उसी से इंस्पायर होने वाली है, लेकिन देखने में काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। ये बाइक एक एडवेंचर ऑफ रोड पर्पज़ के लिए यूज़ होने वाली है। एक्सपल्स 200 से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर होगी, लाइक आपको हेलोजन लाइट्स मिलेंगी, Bluetooth connectivity feature, LED tail light, digital instrument cluster, dual channel ABS, switchable ABS आपको इस बाइक के अंदर मिलेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर है, क्योंकि ऑफ रोड के टाइम तो भाई पड़ता ही पड़ता है ज़रूरत की कभी आपको एबीएस ऑफ करने की ज़रूरत पड़ती है। हैजार्ड लाइट जैसे फीचर्स भी आपको इस बाइक के अंदर अवेलेबल हो जाएंगे। सेवनटीन इंचज़ के स्पोक व्हील आपको देखने को मिलेंगे फ्रंट और रियर में, टेलीस्कोपिक फोक फ्रंट में, मोनोशॉक एब्जॉर्बर रियर में। वैसे तो मैंने इस बाइक को चलाया है, जो उसका फर्स्ट मतलब 200 जो सीसी की जो बाइक आती है एक्सपल्स, काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस है, वैल्यू फॉर मनी मुझे लगा। अगर आप एक 200 सीसी की बाइक ढूंढ रहे हो ऑफ रोड तो आप वो बाइक पे भी देख सकते हो। कलर ऑप्शन की बात की जाए तो रेड, वाइट, ब्लैक जो कि एक्सपेक्टेड कलर्स हैं आप लोगों को इस बाइक में देखने को मिलेंगे। और कहीं ना कहीं प्राइस पॉइंट पे तो भाई देखो हीरो का प्राइस तो खैर कम ही रहता है, तो 1.80 लाख रुपीस के आसपास आपको 300 सीसी की बाइक मिलने वाली है। लॉन्च डेट, लॉन्च डेट कुछ भी नहीं कह सकते, बहुत जल्दी आप लोगों को न्यूज़ मिल सकती है कि 2020 या 21 में ये चारों सीरीज़ भी लॉन्च कर सकती है, हो सकता है, या फिर धीरे धीरे एक एक करके भी अपनी बाइक लॉन्च कर सकती है। लाइक जैसे 200 जो सीसी की आई थी चार बाइक्स, तो उनको धीरे धीरे करके दिखा दिया, एक लॉन्च किया था, तो हो सकता है ऐसा भी आप लोगों के लिए लॉन्च हो सकता है इस बाइक का। फोर्थ बाइक की तरफ बढ़ते हैं। फोर्थ बाइक मतलब मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मजाक है, ये है सी एफ मोटो की तरफ से एस आर थ्री हंड्रेड, जो कि ग्लोबली मतलब आप लोगों को देखने को मिलने वाली है और काफ़ी जगह पे लॉन्च भी हो गई है। अब इंडिया में तो भाई कोरोना वायरस ने जीना हराम कर रखा है, तो इस वजह से थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। थ्री हंड्रेड सी सी के एस आर में आप लोगों को two hundred ninety two point four C C का liquid cooled F I D O S C engine देखने को मिलेगा, जो कि thirty B H P power generate करेगा। मजाक कर रहे हो क्या यार, इससे बढ़िया तो हम Apache three ten R R ले लें, कम से कम पावर तो ज़्यादा होनी ही चाहिए। पता नहीं क्या हो सकता है कि ग्लोबली हो तो वहाँ पे कम हो, यहाँ पर ज़्यादा हो, आप देख, देखते हैं क्या होता है। 8750 आरपीएम पे आपको पावर मिलेगा, 25.3 न्यूटन मीटर पे आप लोगों को 7250 का पावर देखने को मिल जाएगा इस बाइक के अंदर, 25.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क। सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स, स्लीपर क्लच आपको मिलने वाला है इस बाइक में, LED tail light, LED back light. इस बाइक की तो काफ़ी ज़्यादा फोटोज़ लीक हुई हैं, अनगिनत, अभी तक आई नहीं लेकिन बहुत ज़्यादा फोटोज़ इसकी लीक हो चुकी हैं। TFT display, dual channel ABS, twelve litre का फ्यूल टैंक, फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक, रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर जैसे आपको फीचर्स इस बाइक के अंदर देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे बात की जाए वेट, तो कहीं ना कहीं वेट से मुझे लग रहा है कि हाँ थोड़ा बाइक का परफॉर्मेंस अच्छा हो सकता है। वन सिक्सटी फाइव के जी इसका नॉर्मली वेट है, जो कि ठीक है, कम है। बात की जाए अगर इसके कॉम्पिटिटर्स की तो मुझे तो हंसी आ रही है। आप लोग मुझे बताना, आर सी थ्री नाइन्टी का से कॉम्पिटिशन है, three ten R R, Ninja three hundred, three hundred two Benelli की और यामाहा आर थ्री जो कि डिसकंटिन्यू हो गई है फिलहाल। बट मुझे लगता नहीं है कि इनमें से किसी भी बाइक से ये जीतने वाली है। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। 2.50 लाख एक्स शोरूम इसका प्राइस होने वाला है और ये बाइक आपको 2020 के एंड तक मिल जाएगी। हैं लास्ट बाइक की जो कि है TVS की तरफ से अपाचे थ्री टेन नेकेड वर्जन। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल नेकेड वर्जन ऐसे ही होने वाला है जैसा आप लोगों को अपाचे थ्री टेन आर आर मिलती है, उसी में सिर्फ एक नेकेड वर्जन होगा। सारे फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे, लेकिन लुक और डिज़ाइन बिल्कुल ही चेंज होने वाला है, जो कि इंस्पायर्ड बाय होने वाला है डार्कन से। ड्रैगन जो भी आप लोग कहते हो वो आप एडजस्ट कर लीजिएगा। 312 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six engine मिलता है। थर्टी थ्री बी एच पी का पावर 27.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। ये बाइक एक नेकेड बाइक होने वाली है तो इस पर आप टूरिंग भी कर सकते हो क्योंकि इसमें आपको क्लिप ऑन हैंडल बार्स नहीं मिलेंगे। नॉर्मली हैंडल बार देखने को मिलेंगे जैसे आपको नॉर्मली बाइक्स में मिलते हैं, जो कि आपकी लॉन्ग राइड को ईजिली बना सकते हैं, जो कि अपाचे थ्री टेन आर में पॉसिबल नहीं होता है। फीचर्स भी आप लोगों को almost Apache three ten R R वाले मिलेंगे T F T display L E D lights L E D tail light dual channel ABS Bluetooth connectivity features slipper clutch navigation जैसे फीचर्स आपको मिल जाएंगे इस बाइक के अंदर। सस्पेंशन की बात की जाए तो यूएसडी फोक आपको फ्रंट में और मोनोशॉक एब्जॉर्बर रियर में मिलने वाला है। और प्राइस की बात की जाए तो देखो इस बाइक के वजह से तो ज़्यादा डिटेल नहीं आया, बट एक एक्सपेक्टेड प्राइस जो लगाया गया है वो 2.30 लाख के आसपास आप लोगों को मिलने वाला है एक्स शोरूम। और ये बाइक का लॉन्च डेट जो है अपाचे की तरफ से, मतलब ये चीज़ क्लियर ही हो गई ऑलमोस्ट कि 2020 में आप लोगों को ये बाइक देखने को मिल सकती है और हो सकता है कि आप लोगों को काफ़ी अच्छे लुक में ये बाइक मिले। तो आप लोगों को कैसी लगी आज की वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और 300 सीसी में आप कौन सी बाइक लेना पसंद करोगे? मैं तो सब काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ करिश्मा के करिश्मा के लिए। आप लोग किस बाइक के लिए एक्साइटेड आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं।